श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है jeet sadhna यूट्यूब चैनल में। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाओ तैयार, क्योंकि 8 मार्च महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से इस बार यानी महाशिवरात्रि के दिन बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग। 12 राशियों में से 4 राशियां होंगी करोड़पति मालामाल। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से इस बार महाशिवरात्रि पर 12 राशियों में से 4 राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। स्वयं भगवान भोलेनाथ अब इन 4 राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं और अब इन 4 राशि वालों के जीवन में आने वाली है भगवान भोलेनाथ जी के आशीर्वाद से अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन 4 राशि वालों का जीवन बदल जाए। जी हां दोस्तों, वे खुशनसीब और भाग्यशाली 4 राशियां कौन कौन सी हैं जो कि भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से इस बार महाशिवरात्रि के दिन करोड़पति बनने वाली हैं। यह 4 राशि वाले इस दिन mahashivratri के दिन धन से मालामाल होने वाले हैं। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं 4 खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन 4 राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले भगवान भोलेनाथ जी के सच्चे भक्त the vastu Shastra channel की इस वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में जय भगवान भोलेनाथ अवश्य लिख दें, जिससे कि भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते ही हैं, फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को भगवान भोलेनाथ और देवी माता पार्वती जी का विवाह उत्सव मनाया जाता है। इस दिन को हम महाशिवरात्रि कहते हैं। इस साल महाशिवरात्रि का महापर्व 8 मार्च को है। मान्यता है कि इस दिन जो पूर्ण श्रद्धा के साथ भगवान भोलेनाथ जी की आराधना करता है उसे उत्तम जीवन साथी मिलता है। साथ ही धन, संतान, स्वास्थ्य संबंधी हर परेशानी का अंत होता है। इस बार की महाशिवरात्रि बेहद ही खास मानी जा रही है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस बार महाशिवरात्रि पर ऐसे दुर्लभ संयोग बन रहे हैं जिसमें भगवान भोलेनाथ की उपासना का आपको शीघ्र फल प्राप्त होगा। जानकारों के अनुसार महाशिवरात्रि पर शनि और उनके पिता सूर्य दोनों कुंभ राशि में विराजमान रहेंगे। शनि सूर्य की युति में कई राशियों पर इसका असर देखने को मिलने वाला है। 12 राशियों में से 4 राशियों के लिए यह समय बहुत ही शुभ लाभ देने वाला है। वहीं भौतिक सुखों और सुंदरता के देवता शुक्र अपनी उच्च राशि मीन में विराजमान रहेंगे। मान्यता है कि इस संयोग में कैलाश निवासी भगवान भोलेनाथ जी की उपासना ग्रहों की शुभता मिलेगी। आपको बता दें, शनि सूर्य की युति से जिनकी कुंडली पर अशुभ प्रभाव पड़ेगा, वह इस दिन भगवान भोलेनाथ का रुद्र अभिषेक अवश्य करें। इससे समस्त दोष समाप्त हो जाएंगे। भगवान भोलेनाथ की महिमा निराली है। भगवान भोलेनाथ की उपासना करने वाले देवी देवता, मनुष्य, गंधर्व या राक्षस, भूत प्रेत सभी को उनका आशीर्वाद मिला। कहते हैं कि महाशिवरात्रि पर किसी ऐसे शिवलिंग का दूध से अभिषेक जरूर करें जहां लंबे समय से पूजा नहीं हो। मान्यता है कि इससे हर तरह के दोष से पितृदोष, गृह दोष समाप्त हो जाते हैं। इस दौरान भगवान शिव के मंत्र ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करें। इस दिन आप भगवान भोलेनाथ की सच्चे मन से बहुत ही श्रद्धा भाव से पूजा करें। इससे आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आपको बता दें, इस दिन यानी महाशिवरात्रि पर आप शुभ मुहूर्त में स्नान करने के बाद मंदिर स्थल को स्वच्छ कर लें। इसके बाद शिवलिंग पर चंदन का लेप लगाकर पंचामृत से स्नान करवाना चाहिए। महाशिवरात्रि व्रत में माटी के लोटे में पानी या फिर दूध भरकर ऊपर से बेलपत्र, आग, धतूरे के फूल, चावल आदि डालकर शिवलिंग पर चढ़ाएं। यदि आपके घर के पास कोई भगवान भोलेनाथ जी का मंदिर नहीं है तो घर पर ही पार्थिव शिवलिंग बनाकर उसका पूजन करें। इसके बाद शिव पुराण का पाठ और महामृत्युंजय मंत्र या फिर भगवान भोलेनाथ का मंत्र ओम नमः शिवाय का आप जाप करें। इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी और भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होंगे। भगवान भोलेनाथ की पूजा के बाद गोबर के उपले की अग्नि जलाकर तिल, चावल और घी की मिश्रित आप आहुति दें और मन मन भगवान भोलेनाथ के मंत्रों का जाप करते रहे। ऐसा करने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और भक्तों की समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर देते हैं। दोस्तों, साथ ही साथ अब बात कर लेते हैं उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि इस बार की महाशिवरात्रि के दिन धन से मालामाल होंगी। इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते। चलिए दोस्तों, बात करते हैं उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जिन पर इस बार की महाशिवरात्रि पर भगवान भोलेनाथ जी की विशेष कृपा होने वाली है। जी हां दोस्तों, उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है दोस्तों, वह राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों, आपको बता दें कि महादेव की कृपा से इस बार की जो महाशिवरात्रि है आपके लिए बहुत ही शुभ परिणाम लेकर आने वाली है। आपको बता दें कि महादेव की कृपा से कन्या राशि वालों, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। आपको न केवल धन लाभ होगा बल्कि आपको व्यापार में भी खूब वृद्धि देखने को मिलेगी। दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की करेगा आपका व्यापार। और साथ ही साथ साथ इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में तरक्की मिलने की पूरी योग्य है। और साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं तो वह सपना भी इनका अब जल्दी ही पूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसके भी योग बनते हुए नजर आ रहे हैं। गौरतलब है कि कन्या राशि वालों, आपके सभी कार्य अब सफलतापूर्वक पूर्ण हो जाएंगे। आपको धन लाभ प्राप्त होगा। आप नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं। प्रॉपर्टी संबंधित यह समय आपके लिए अत्यंत लाभ देने वाला रहेगा। समय का भरपूर लाभ उठाएं कन्या राशि वालों, क्योंकि देवों के देव महादेव कन्या राशि वालों के ऊपर बहुत प्रसन्न है। इस बार महाशिवरात्रि पर अगली राशि दोस्तों यहां पर आती है सिंह राशि। सिंह राशि वालों, आपको बता दें कि आपको आपकी मेहनत का पूर्ण फल मिलने वाला है, क्योंकि महादेव की कृपा सिंह राशि वालों आपके ऊपर इस समय बेहतरीन परिणाम लेकर आने वाली है। महादेव आपके ऊपर सबसे अधिक प्रसन्न है। आपको बता दें, आपको न केवल मान सम्मान प्राप्त होगा, बल्कि समाज में आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको कई ऐसे नए अवसर मिल सकते हैं जिससे आपके जीवन में पूर्ण रूप से अच्छा बदलाव होगा। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जहां एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ आपको व्यापार में वृद्धि भी देखने को मिलेगी। सिंह राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, देवों के देव महादेव की कृपा से, भगवान भोलेनाथ की कृपा से इस बार की जो शिवरात्रि है, महाशिवरात्रि, आपके लिए बहुत ही शुभ परिणाम लेकर आएगी। आपको चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलेंगी। धन लाभ प्राप्ति के अनेकों योग हैं। प्रॉपर्टी संबंधित यह समय आपके लिए अत्यंत लाभप्रद साबित होगा। विद्यार्थियों के लिए भी यह समय बहुत ही अच्छा साबित होगा और साथ साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों के लिए संतान प्राप्ति का भी सुख प्राप्त होगा। जबरदस्त सिंह राशि वालों, आपके लिए इस बार की महाशुभ रात्रि पर योग है धन लाभ प्राप्ति के भी, बड़ी बड़ी खुशखबरी हो की प्राप्ति के भी। इसीलिए समय का भरपूर लाभ उठाए और भगवान भोलेनाथ की आप उपासना में लीन रहे, आपके समस्त कार्य बनेंगे। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि जानने से पहले अगर आपने अभी तक vastu Shastra एस्ट्रोलॉजी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब अवश्य कर लें, जिससे कि ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो आपको समय पर मिलती रहे। दोस्तों, इस लिस्ट की अगली राशि है दोस्तों यहां पर है जिस पर भगवान महादेव की कृपा होगी। इस बार महाशिवरात्रि पर वो राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों, आपको बता दें, भगवान महादेव की कृपा से इस बार महाशिवरात्रि पर आपको कोई शुभ संदेश मिलने के योग्य है। आपके द्वारा की गई मेहनत का आपको आर्थिक लाभ मिलने वाला है। पहले से आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। रुके हुए सभी कार्य आपके पूर्ण होंगे। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा, साथ ही साथ परिवार और जीवन साथी का आपको पूरा सहयोग मिलेगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूर्ण होंगे। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप पर कुंभ राशि वालों बनी हुई रहेगी, जिसकी वजह से आपकी धन से संबंधित जो भी परेशानियां हैं वे अब दूर होंगी और साथ ही साथ आपके जो भी रुके हुए कार्य थे वे अब सफलतापूर्वक पूर्ण होंगे, क्योंकि महादेव की कृपा से कुंभ राशि वालों इस बार की जो शिवरात्रि है आपके लिए धन लाभ प्राप्ति के योग्य बना रही है, जिससे घर परिवार में आपके खुशियां ही खुशियां होंगी।
जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति मिल सकती है और साथ ही साथ वेतन वृद्धि भी हो सकती है। यदि आप कोई व्यवसाय करना शुरू करना चाहते हैं तो आप शुरू कर सकते हैं, क्योंकि समय आपके पक्ष में है। महादेव की कृपा से अब आपको हर कार्य में लाभ ही लाभ मिलने वाला है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। अगली राशि दोस्तों यहां पर आती है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों, आपको बता दें कि भगवान भोलेनाथ जी की कृपा आपके ऊपर इस बार की महाशिवरात्रि पर बहुत अधिक पड़ने वाली है, क्योंकि मिथुन राशि वालों, आपके जीवन में जो भी दुख दर्द संकट कष्ट है वे अब दूर होंगे, छूमंतर हो जाएंगे। यूं कहे कि भगवान भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर ऐसी पड़ गई है कि आपको आपके जीवन में इतनी बड़ी खुशखबरी नहीं मिली होगी जो कि आपको इस बार महाशिवरात्रि पर मिलेगी। जी हां, आपको बता दें इस बार आपकी मेहनत का आपको पूरा फल मिलने वाला है। इसके अलावा आपके सभी रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे। साथ ही साथ आपको अपने दोस्तों का, परिवार का, सबका भरपूर साथ मिलेगा। भगवान भोलेनाथ जी की असीम कृपा आपके ऊपर इस बार महाशिवरात्रि पर बनी हुई है, जिसकी वजह से धन संबंधित सभी मुश्किलें दूर हो जाएंगी और खूब धन वृद्धि होगी। आपके घर में आपको धन लाभ प्राप्ति के योग्य बनेंगे। मिथुन राशि वालों, चारों तरफ से बड़ी बड़ी खुशखबरी प्राप्त होंगी। प्रॉपर्टी संबंधित यह समय अच्छा रहेगा। नया वाहन या प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। संतान प्राप्ति का सुख आपको प्राप्त हो सकता है। जीवन साथी का आपको भरपूर सहयोग प्राप्त होगा। कहने का मतलब है कि यह समय मिथुन राशि वालों महाशिवरात्रि का जो है, भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके लिए बहुत ही अच्छा समय साबित होगा। समय का भरपूर लाभ उठाएं। जी हां दोस्तों, यह थी वे चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जो कि इस बार महाशिवरात्रि के दिन धन से मालामाल होंगी। इन चार राशि वालों को धन लाभ प्राप्ति के अनेकों योग प्राप्त होंगे। बड़ी बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो। भगवान भोलेनाथ जी की कृपा इन चार राशि वालों पर इस महाशिवरात्रि पर पड़ने वाली है, जिससे इन चार राशि वालों का जीवन अब खुशियों से भर जाएगा। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।